दोस्तों क्या आप भी इस तरह का चेस्मा यूज करते हैं? अगर करते हैं तो आपके सांथ ये लूज होना या फिर थोड़ा तेड़ा हो जाना इस टैप की समस्य से आप जरूर बुजरते होंगे तो आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ कि ऐसी फ्रेम को आप ठीक कैसे कर सकते हैं? वो भी अपने घर में ही जिया दोस्तों ऐसे फ्रेम लगतार लूज होते हैं और तेड़े होते रहते हैं इस वज़े से आपको ये चेस्मा यूज करने में काभी धि आप यहां पर देख रहे होंगे कि इस टैप की जो फ्रेम आती है प्लास्टिक की उसमें कुछ इस टैप की समस्या आप देखते होंगे देखिए एक तरफ इसका उठा हुआ है और एक तरफ पूरा बैठा हुआ है इसकी वजह से आपके जो ग्लासे से वह आपके फेस में तिड़ा ना जाराता है यानि कि एक तरफ उठा और एक तरफ नीचे है इस टैप का तो इसको भी हम सेट कर सकते हैं और वहीं पर आप देखेंगे तो इसकी जो एक स्टिक है वो ज्यादा अंदर है और एक स्टिक जो है बाहर की और है तो ऐसी सितिम भी आपका जो फ्रेम ह हैं वो आगे पीछे स्टैप के महसूस होता है यानि कि टोटल मिलागे हम कह सकते हैं कि यह कंफटेबल नहीं लगता है तो इसे ठीक करने का वैसे तो दो तरीका है एक तो आप किसी हीटर की मदद ले सकते हैं और दूसरा जो है एक मसीन आता है वार्व मसीन उसकी मदद से कि जा भीलागे जा सकते हैं मैं आप को हीटर को टाइट कर सकते हैं तो चलिए मैं दारिक लाइव लिखाता हूं कि कैसे करना है आपको ताकि वह आपका भी नहीं और जो यूच करने में भी असानी हो और आपका शेटिंग जो हैंडरेट परसेंट हो जाए विशलते हैं और देखिए आपको करना क्या है जिधर frame की stick जो है जादा मुड़ी हुई है उसी area को आपको इस तरीके से गर्म करना है और आगे पीछे करते रहना है क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो एकी जगा रखने से आपका frame जो है जल सकता है इसलिए इसको हलकी आज के लिए आगे पीछे करते रहें और उसके बाद जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो आपको इसको करना क्या है अपने सही स्थिति में ले के आना है जिसे इस तरफ से असा धक्का देना है तो यह हो जाएगा बिल्कुल सीधा और आपको लगाने में होगी काफी असान वैसी पर लग रहा है उसको पकड़ के नीचे करना है तो इस तरीके से आप जो है अपने चस्मे को बहुत ही असानी से बैलन्स कर पाएंगे ओके फ्रेंड तो यह थी बहुत ही जरूरी इंपॉर्टेंट चीज़े जो लगातार होती रहेंगी है अगर आपके चस्मे अभी दिले नहीं हुए हैं तो कोई बात में लेकिन अगर ऐसे फ्रेम अगर यूज करते हैं तो एक नहीं एक दिला हो नहीं है क्योंकि यूज करत पा रहे हैं तो फिर आप किसी adaptation को जाकर ये ठीक करवा सकते हैं बहुत ज़ार चार्ज नहीं लगता है क्योंकि इसमें थोड़़ा रिस्क रहता है क्योंकि अगर आपने ज़्यादा घरम कर दिया या temperature को set नहीं कर पाए तो फिर आपका frame जो है और साथ-साथ आपको lens भी खराब हो सकता है इसलिए साथानी जो है फड़ा ध्यान में रखना है तो उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी है तो कापी काम की दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में और बने रहिए उन टॉप चैनल के साथ नवस्कार रोस्ता